दोस्तो यह Bluetooth speaker मेरे पास repair के लिए आया है यह on तो हो रहा है लेकिन इसमें से audio output नहीं हो पा रही है अब सीधे सीधे तोर पर यह कहूं कि इसकी audio AC खराब है यह dual channel वाला है इसमें आप दे सकते हैं दो speaker है तो यहाँ पर दो audio AC के अंदर रहती है अब यहाँ इसका solution कैसे होगा वह आपको मैं बहुत ही simple तरीके से मैं बताऊंगा और इस पर वीडियो आपको ठूटने पर भी नहीं मिलेगी खापी सारे लोग इस बोड को reject कर देते हैं आईसी change करने का trick बताते हैं आईसी अगर change नहीं कर सकते हैं तो बहुत ही simple trick आपको बताऊंगा जो आप घर पर easily कर सकते हैं सिर्फ एक solder iron की मदद से तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना स्किप मत करना वरना बहुत सारी चीज़ें आप मिस कर जाते हैं और वीडियो को लाइक जरू करना लाइक एम आज करकते हैं 300 लाइक का मुझे पता है आप लोग कर लेंगे साथी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बैल आइकन को दबाने के बाद आल आप्शन को सेलेट करें हमारी वीडियो का नौड विक्षन आपको हमेसा मिलता रहेगा वीडियो को ज्याद से ज्याद सेयर करें चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं यहाँ पर यह Bluetooth स्पीकर जो मेरे पास पड़ा है यह मैं अल्रेडी खोल कर रखा हूं क्योंकि मैंने यहाँ पर करने का तरीका बता देता हूं इस इसपीकर तो मैं खोल चुका हूं लेकिन यहाँ पर दूसरा स्पीकर आपको एक डेमो की तवर पर खोलूँगा यह छोटा सा है लेकिन वही मैथडिसमें भी लगेगा खोलने का तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए इस तरीके से लौक ब जो customer था उसने तोड़के रखा हुआ था मैंने इसमें फैविक विक डाला हुआ है लेकिन इसमें भी audio की दिक्कत है तो इसमें भी आपको करके दिखा दूआ चलिए इस तरीकी से खुल जाएगा आपका थोड़ा सावधानी से खोल लिएगा अब यहां पर देखिए यहां प आपको यह चलिए खोल के ही बता देता हूँ और जो speaker में यह खोल रहा हूँ इसमें भी audio का प्रोब्लम है फिलाल उसमें काम करना है तो आपको एक हिंट देखे बताना जरूरी है तो कापी सारे लोगों को खोलना भी नहीं आता तो बताना उचीत रहता है तो फिर आधा अ आधा कि मैं दिखने हूं इसम एसी प्लेट उसमें भी लगी हूँ है यह देख लीजिए यह यह पर जो प्लेट लगी है और वहां पर जो प्लेट लगी है सेम है बिल्कुल प्लेट को इसमीन भी एक हम कर दो इन दोनों प्लेट को आप सबसे को डिफ्रेंस नजर नहीं जो प्लेट है उस वाले बड़े speaker की है उसमें दो IC लगी थी वो तो मैंने निकाल ली है और यहां पर सिफ एक ही IC लगी है क्योंकि इसमें एक ही speaker अगर आप दूसरे speaker को चलान चाहते हैं तो में option भी दे रहा है और यहां पर IC का option भी दे रहा है आप चाहें तो IC इस्टॉल कर है आप कैसे तैसे इसको IC निकाल लीजिए और बहुत सारी ट्रिक है आईसी निकालने की आप उससे भी निकाल सकते हैं तो यहां पर दो IC थी क्योंकि dual channel है आपर दो IC मैंने निकाल के रख ली है अब यह देखिए IC आपको दिखाता हूं यह दो IC आप देख सकते हैं यहां प आप IC को चेंज कर लीजिए अगर आपके पास IC ऐसी वाली है बिल्कुल सेम नंबर की इसमें नंबर यहां पर जली विए तो नंबर बिल्कुल मिट गया है मैं कोशिस कर था हूं पढ़ने की इसमें IC का नंबर 9802 अगर है तो इनको मैंने निकाल के रख लिए अब देखिए audio IC मेरे पास यहां पर है नहीं क्योंकि audio IC यह चाइनिज केट रहती है तो इन में audio IC का कोई पता नहीं कि मिलेगी नहीं मिलेगी तो एक सिंपल सी आपने ट्रिक अपडानी है मात्र 30-40 यहां से ही हमें voltage इसमें मिल जाएगी बाकी input जो है यहां का इसका output रहा है उसको इसमें input देख वो सब आपको अच्छी तरीकी समय समझाओंगा आपको इसलिए कहता हूं वीडियो को पूरा जरूर देखें इसकी बिल्कुल भी मत करें अब यहां पर देखिए मैं चाहता तो इसको भी install करके Bluetooth वाला यहां पर लगा सकता है लेकिन यहां पर light wide बिल्कुल दे रखी है तो मैं बहुत ही बढ़िया तरीके इसको बनाओंगा इसलिए यहां पर जो है सिर्फ आइसी की कमी थी तो यह kit तो बिल्कुल okay है इस kit को हम अभी भी यूज में लेके आएंगे बस audio के लिए इसका प्रियोग करेंगे हम 8403 बोर्ड का इसको पर्चेस करना चाहते हैं तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देऊंगा ओनलाइन अगर खर देंगे तो ओनलाइन थो आपको महंग पढ़ जाएगा लेकिन emergency ज़रूर है तो आप ओनलाइन खरीद ली और कहां से output कहां से input होना है अब देखिए यहां पर देखिए एक कागेश पूर्ड में बना अब इसका screenshot ले सकते हैं देखिए यहां पर सबसे पहले यह 10 पिन की IC है यहां पर इसका point है तो यहां से start होएगा तो ऐसे घूमते वे यहां तक जाएगा 12345678910 यहां पर देखि कर लीजिए चाहे तो आप पाच भी फिल्मेस का connect कर लीजिए देखिए जब आईसी आप replace करते हैं तो आप सीधे उठाके उस पर जितनी जो लेग जहां से हमने निकाली वहां से ऐसी को उसी तो बैठाने कोई दिकत नहीं है अगर हम external यहां पर इस board को लगा रहे हैं तो त कि में आपकी चैह किसी में भी आप दे दीजिएगा और जो speaker output है, इस IC से निकलते हैं, आपकी 8 वे और 9 वी पिंच से, बोले तो positive 9 वी पिंच से, 8 वी से आपका speaker negative निकलेगा, अब ये जो print है हमने trace करने हैं, देखिए, आपको मैंने बता दिया था, यहाँ पर इस board में, आप समझने की क्योशिश के कीजिगा, इस board में जो हमने IC इसी निकाली थी, audio ऐसी निकाली थी, यहाँ से एक नमबर पिंच से start करेंगे, यहाँ तक, तो यहाँ से हम एक wire उठा लेंगे, इधर के लिए, इस वाली के लिए उठा लेंगे, इसमें जो 5 वोल्ट है, यहाँ से 5 वोल्ट की wire उठा के, आपको pin नमबर बताया था मैंने, यहाँ पर भी ध्यान दीजेगा, pin नमबर आप देख लिए विसको कट करके मैं रख लेता हूँ, set भे, यहाँ पर भी ध्यान दीजेगा आप, इसको set कर लेता हूँ, एक मिल्ट, तो यहाँ पर देखीगा, इसमें 5 वोल्ट है, वहाँ मैं कितनी बोल्ट मिल रही, वादा स चाहर 5 वोल्ट के आसबास मिल रही है, थ्वड़ा सकम बहुत, कम ज्यादा भी मिल सकती है, लेकिन 5 वोल्ट सी ज्यादा नहीं मिलेगी, तो यहाँ से हमने एक वायर उठा के इसमें देदना है, इसको हमने 5 वोल्ट देना है, तो उठा के यहाँ पर देदेंगे 5 वोल्ट, या बैटरी का नेगेटिव से उठा लीजिए, तो इसको हमने ग्राउंड दे दिया, और 5 वोल्ट यहाँ से उठा के इसको दे दिया, तो यह ऐसी हमारी ओन हो जाएगी, अब यहाँ पर इसको सिगनल इंपूट कहां से देना है, इस वाले को सिगनल इंपूट कहां से देन तो जो इनपूट सिगनल हमारा जाएगा, इनपूट सिगनल यहाँ से उठेगा, साथवे नंबर की पिन यह आपको बताता है, इसमें, आप डाइग्राम में ही देख लीजिए, साथवे नंबर से उठेगी एक वायर, इसके लेफ्ट राइट जो भी आप देना चाहिए, अब सिद्याध की जडरत नहीं है, आपको आटोमेटिक यह वाला ग्रांड यहाँ पर मिल जागा, क्योंकि दून ग्रांड एक सफ़ी नंदर कनेक्ट होते हैं, अब क्या है कि? अब बात है आउटपुट की, अब आपको इस speaker जो आउटपुट यहाँ पर मिल रहे हैं, उन पर एक का तो मैंने बता दिया, एक राइट का मैंने बता दिया, आप लेफ्ट का इस वाली IC थे, वही system रहेगा, पूरा on का, on होने का पूरा वही system रहेगा, बागी तो हमने जो इसको connection on करने का देना था, वो दे दिया, पहले और यहीं से दे दिया है, अब सिर्फ हमने यहा यहाँ पर, यहाँ से हमने 7 नमर की pin left, right में दे दी, और इस वाली IC की 7 वाली pin हमें left में दे देनी है, बस इतना हमने काम करना है, बाकी यह चल पड़ेगा, और लेकिन एक चीज़ है यहाँ पर, इसको on करने के लिए, अगर हम direct यहाँ से 5 बोल्ट यहाँ पर उठा के देते हैं, तो अभी भी समझ में आया है, तो फिर एक बार बता दूँ, और जिन्ने समझ में आगो, इसकी वीडियो कर सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं, जिन्ने नहीं समझा है, फिर बता देता हूँ, जो हमारी IC थी, इसको यहाँ पर रख लेता हूँ, देखिए, ऐसी थी, यह 10 दस पीन की एसी है यहाँ पर एसी का ही एक diagram रहने बना के रखा हुगा है अब यहाँ पर दखिए ऐसी की position यह देखिए कट वाला हिस्टा ही है और point वाला cut और point एकसायट होगा तो आसी की यह कि अब यहां पर यह है कि हमने कैसे करना है इस चीज को बहुत ही इभाले का सबस्क्राइब मिल रही है तो वह थाके इस audio Pod को ने 5 बyourt देना, आपस बड़ को पांच ब्रक कहीं से भी देदिजिए, यहां से उठाकर देजिए, कहीं से पांच बोर्ट देजीए, आप इसको 5 ब्रक को इहां से देजिए, कहीं से भीекоर किमों, तो यहीं से देदीजी का, अब जो signal input होना है, तो यहाँ पर हमें signal input कितने नमर पर मिल रही है, लगबग 7 नमर की pin पर signal input मिल रही है, तो इस IC को signal जाएगा, इस IC को signal जाना है, इस IC के, 7 नमर की pin से उठा के हम right में देदेंगे, left के लिए इधर से 7 नमर का उठाना है, right के left, right हमारे speaker चलने है, तो इन दोनों IC के 7 नमर की pin से एक एक wire उठा के हमें left, right में दे देनी है, बस इतना साम हम करना, और बाकि speaker जो output है, speaker output इस board से नहीं होगा, इधर से होगा, अब यहाँ से हमारे signal बन रहा है, तो यहाँ से right का ये, और left का ये output होगा, अब यहाँ से आप आप चाहे तो ऐसा कर सकते हैं, नहीं, यहाँ पर अगर तुम यहाँ पर दो wire आप उठा इधर पर देते हैं, तो यहाँ पर जो सौकेट बने वाप इस speaker पर जोड़ लिजिए, अगर ये बावाला आप नहीं करना चाहते हैं, तो right और left, आप देख रहें, right और left ये बने है इन सौकेट को निकाल के right और left में जोड़ लिजिए, यहीं पर speaker आप लगा लिजिए, तो मैं यहीं ट्रिक अपना हूँगा, तो बागी जो signal का था वो आपको बता दिये, बस बागी अभी मैं आपको practical करके दिखाऊंगा, तो आपके और भी deeply समझ में आ जागा, फिलाल हम सौकेट वाले हैं, वैसे आप सौडरिंग भी कर सकते हैं, कोई compulsory नहीं कि आपने सौकेट ही लगाने हैं, आपकी इच्छा है, अब यहाँ पर सौकेट वाले हैं, यह वाले ज्यादी कमपटेबल लगा है, ताकि हम speaker को easily कभी भी plug-in या plug-out कर सकते हैं, इसलिए मैं इसमें जोड़ रहा हूँ, तो इन सौकेट को यहाँ पर हमने कर लेना, speaker output में इन दोनों को, चली मैं इसको जल्दी से कर लेता हूँ, बाकी आपको फिर मैं बता दूँगा, वीडियो वरना बहुत जद लंबी हो जाएगी, तो मैंने इसको यहाँ पर जोड़ लिया है, असल में जब मैं होड़ गन से या फिर हीड गन से इसकी आइसी निकाल ला था, उस वक्त थोड़ी सी हवा का प्रैसर एदर को चला गया थे, लेकिन कोई बात नहीं, इसमें हमारा अभी भी काम बन जाएगा, बाकी यहाँ पर जो इसको 5 वोल्ट देनी है, तो इस किट से हम पाँच इस बात का आप ने ध्याम पुरा पुरा देना पड़ेगा, तो और कंपोनेंट को भी डिस्टब ना हो, तो इस बात को आप ध्यान से देख लिजेगा, और यहाँ पर पाँच वे से मैंने, एक मिनिट इसको थोड़ी सा हम, और छोटा कर लेते वायर को, बहुत ज्यादा तो हम ग्राउंड पर कनेक्ट करेंगे, ग्राउंड वे इसका बेस वाला हिससे रहेगा, ग्राउंड का, तो यहां से दो वायर मैंने उठा ली है, और यहाँ पर मैं पांच वोल्ट पर देदूगा, और यहाँ पर देने से पहले मैं यहाँ पर एक स्वीच लगाऊंगा, ग्राउंड की मैं पहले जोड देता हूं, क्योंकि यहाँ पर स्वीच लगा कर हमारा स्वीच से कंट्रोल होगा, तो स्वीच हम लगा लेंगे, तो चलिए फिलाल एक बार प्रैक्टिकल के लिए यहाँ पर जोड लेता हूं, बाद में स्वीच वागर तो बाद में भी रोड लिए हैं, चलिए, दोनौऽवच में हमारे जुलवगे हैं, और सात्मा भी एक काम और करना है, इंपूट का आपको कितने नमर की पे बताया था, यहाँ पर दिखाता हूं और मेंट, इंपूट का आपको बताया था नमर की तो दोनो इंपूट लेना हमने, तो दोनो है चलिए यहां पर मैं 7 नमों के फिनवे स्फोगत रीस कर लेता हूं द्यान पूर्वाक करना है कि दूसी जगे पे अटेच ना हो इस बात का अपने ध्यान देना है तो दोनों ऐसी कि आत Germans — नमों की पिन पर मैं इसको फोलिंड कर लेता हूं तो यह आठों भी अटेच हो गया थोड़ा सा इस बात का ध्यान देना कि दूशी जगह ना लगे बस क्योंकि यहां पर अगर दूशी जगह यह अटेच होता है या भी कोई इसमें गड़बर होती है तो बहुत बड़ी यहां पर दिक्कत आ सकती है जैसे कि स्वार्ट सर्कृ होता तो एकी इस ऐसी हम एकी जो है साथ वो रोगे पिंशे उठाते अब दूनु चैनल है तो दूनु आईसी की साथ वो साथ वो नमर के नियो उठा ली है और वहां पर जो लेफ्ट राइट है उसमें इसको जोड़े लेना है यह लेफ्ट राइट इन्पूट का यहां प आप यहां से एक GROUND it अधाकर इस बोर्ड में कहीं भी GROUND आप दे दीजिए आपको तो तो में उस ही लुट किसे ग्राउन्द से सब्सक्रान को इब 죄송 constitution हुँ यह जो पीच का इसका ग्राउंड का हिस्सा है इसको बोडि में अटेज करता हुँ तो ग्राउंड आ रहा है दीखे यह ज़रूरी नहीं कि हमने वहीं से ग्राउंड देना है तो कोई बात नी एक ही आप लेफ राइड जो लीचे ग्राउंड आपको इसे मिल जागा एक एक को तो मैं यहां पर ground कर लूँगा एक को तो यहां पर ground बैटरी का कर लूँगा और जो एक मिनेटिक मिलेगा यह positive है sorry ground करना था हमने तो जल्द बाजी में यही सब चीजें हमें नहीं करनी है तो जल्दी अगर कोई काम करते हैं तो बहुत सारी समझें आशकती है तो इसको मैंने ground कर लिया है क्यांकि यह ground का ही है बाकी negative ground एक ही होता है और यहां पर देखिए इसको मैं बैटरी के हैं पर positive में connect कर लेता हूं यहां पर जो battery का ही जो circuit है इसमें मैं इसको connect कर लेता हूं फिसको own करके आपको test करवा दूंगा तो यह हमारा कनेक्ट हो चुका है तो यह अन हो चुका है यहां पर आपको दिखाता हूं मैं I आपको थोड़ा साउंड सुनाए देवागा स्पीकर का आपको आपको फाइनल एक टेस्ट करा कि दिखा देता हूं फिर यहां पर इसमें जोड लूँगा चलि यहां पर एक मुवाइल को इसके साथ कनेक्ट कर लेता हूं इसको अन करना करना पड़े का पहले तो आपने सुना होगा यह ओन हो चुका है और यहां पर लाइट कितनी शांदार लग रही है इसके साथ थोड़ा सा घटा के इसको कोई चीज कहीं पर टच नहों बस यही चीज में हमने ध्यान देनी है तो चलिए मुवाइल को इसके साथ मैंने कनेक्ट कर लिया है अब आपक स्पिकर को जब हम गहरा ही देंगे तो और भी यहां पर बेस देखने को मिलेगा अब इसका पूरा सेट अब यहां पर तयार करते हैं और एक चीज बता दूं यहां पर इसमें जो इस kit को हमने लगा रखा है, इसमें direct हमें, इसमें अगर off भी करता हूँ, तो इसमें हमें, क्या है कि 5 vote मिल रहा है, इसमें एक external switch दे दूँगा, अगर इसमें कोई improvement होगा, तो अगली वीडियो में आपको जरूर बता दूँगा, फिलाल यहाँ पर मेरे को कोई भी यहाँ पर अब यहाँ पर चलिए, इसको मैं a test यहाँ पर कर लेता हूँ, फिलाले की switch तो लगाना है, कोई दिकत नहीं है, मैं लगा लूँगा, और मैं हमें सा कुछ ने कुछ इंप्रूमेंट यहाँ पर देखता रहता हो, अगर हो तो जरूर बताँगा आपको, तो सबसे पहले बागी यहाँ पर हम काम करेंगे, तो यहाँ बेटरी की connection हटा लेता हूँ, छलिए, बेटरी की connection मैं हटा चुका हूँ, अब बागी यह पूरी तरहकी से off हो चुका है, अब हम यहाँ पर हम simple τरीके से काम करेंगे, कोई भी disc आभी धैश आभ यहाँ पर Rachel की यहाँ नहीं और यहां पर इसको मैं निकाल लेता हूं, चलिए इसको साइट रख लेते हैं, इसको भी साइट रख लेते हैं, अब यहां पर इसको मैं रख लेता हूं अभी साइट पर, यहां पर देखिए इसको जो लगाने का तरीका रहेगा, इसकी जाली हटा लेता हूं, जाली फिर हट दालेंगे कोई बात निए इसको यहां पर इस तरीके से मैं पहले fix करता हूं और यहां पर इस speaker को fix करता हूं क्योंकि left-right के हैं और यहां पर इस kit को मैं लगाऊंगा यहां पर एक मिनट यह लगेगा हां इस तरीके से लगेगा यहां पर यह लाइट हमारी आएगी इधर खाचे पर कि इधर खाचे पर आजाएगी एक मिनट इसको हाँ इस तरीके चेंदर को तो जैसे निकाला है वैसे लगाना है यहापर कोई भी हमने एक्स्ट्रा कोई हेर फेर नहीं करनी है क्योंकि इसके खाचे बिल्कुल सेम बने रहते हैं च इसको भी इस तरीके से हमने लगा लेना है तो वायर वगर देख लेते हैं कोई भी जायर नहीं टूटी है तो यह भी आपर फ़र्स चुका है और स्पीकर के जो आयर थे एक मिनट हाँ स्पीकर के वायर यहापर लगने थे लेफ्ट और राइट के यहापर लगने थे लेफ हो सके तो यहां भी कर सकते हैं जगह अगर होगी तो यहीं पर कर लेंगे कोई दिकत नहीं है हां काफी जगह हैं फिर हो जागए शिस्टम रिट चलीए यहाँ पर फिट हो जागा हमारा और इसको ध्यानपूर्ण ऐसे फिट कर लेंगे ताकि यह कोई भी और जगह पर ना बनता है दूस्तों चलिए इसको मैंने इस इस तरीके से मैं टेप मार दिया हूँ और यहां पर जहां जहां मुझे तार खुली लगेगी वहीं पर मैं टेप मार दूँगा चलिए यह भी मारा काम हो चुका है अभी जग भी इसको फसाद हूँगा अब आप देखते हैं आप कमफटेबल जैसे भी हो वाइसा कर सकते हैं चलिए यहीं पर रख लेते हैं कोई वह नहीं है कंपल्सरी की हमने वहीं पर रखना है तो यहीं पे इसको रख लेते काफी जगे इधर पर है हमें मिल रही है अगर वहां पर रखते हैं तो बहुत सारे दिक्क्त अभी हमें लेता हूं एक मिल्ट वैसे मेरे पार और एक बैटरी तो पड़ी है इसी को मा लगा लेता हूं चलिए यह फिक कंडिशन में है इसको दबा दिया इसे और इसको यहां पर इस तरगे से फसा देता हूं थास तो बनी है एक मिल्ट हां बैटरी का कनेक्टर कहां गया भी हां य इसके समझ्या है क्योंकि यहाँ पर audio board हमारा on हो चुका है अब इसके लिए हम कौन सी ट्रिक अपनाएंगे एक मिनट इसके लिए हम बटन किस जिगा पर फिक्स करें तो फिलाल मैं बैटरी को यहाँ पर निकाल चुका हूँ अभी क्या है कि इसमें यह वारी बैटरी फिक्स ह यहाँ पर देख लेता हूँ एक मिनट यहाँ पर देखिये ताकि यह कहीं पर टच ना हो उससे पहले एक बटन जो हमारे पास on-off करने के लिए है इसको मैं कौन शीए को फिक्स करूँ एक देख लेता हूँ एक मैं इसको रखता हूँ साइट पर यह काम फिर भी हो जागा ह हमारा वैसे खाली जगह हमारी यहां पर भी खाली जगह है तो उस स्विच को मैं करूँगा इस जगह पर फिक्स यह स्विच जो है इस जगह फिक्स होगा और लेकिन नीचे से यहां पर इससे करूँगा देखिये यहां से करूँगा उसको फिक्स तो यहां से जब इसको फ गोजल से हो दिए आप देखिए यह को चुका है अब है यहां पर देखिए यह स्विच है यह मैं कुछ इस तरी किसे फिक्स हुआ गई और चीज को भी डिसव ना करें तो यहां पर पहले जो फोल हुच उगा इसको मैं यहां पर क्लियर य हमें कर देता हूं एक मिन्ट तो आ तो बिलकुल यहां पर अच्छी तरह के से हो चुका है अब यह पर बटन को में फिक्स करूंगा अभी काफी यह पर मुझे फूल और करना पड़ेगा यहां पर hole तो हो चुका है आप देख सकते हैं अंदर को अब यहां पर जो हमने switch लगाना है इस तरीके से इसको फसाएंगे इस तरीके से और यहां पर यह स्विच का यह पूरा पॉइंट निकल जाएगा तो यहां पर दिखिए यहां पर थोड़ा सा फैविक्विक डाल के इसको फिक्स कर देता हूं ध्यान रहे फैविक्विक इसके अंदर न जाए वरना इस switch भी आपका खराब हो जाएगा तो इस बात का अपने ध्यान देना है जरुनिकी यही switch लगाएं कोई और switch भी आप यूज कर सकते हैं तो चलिए फिए मैं इसको जल्दी से attach करके आपको दिखाता हूं दोस्तों finally मैंने यहां पर switch जोल लिया है यहां पर वह वाला switch जिस चीज का डर्था वही हुआ फैविक्विक से वह चिपक गया था अब यह यहां पर मैंने दूसरा switch attach किया है जो यहां पर आप देख सकते हैं इस तरीके से on off होगा आपको तो लजा और clear मैं दिखाऊ तो आप देख सकते हैं इस तरीके वाला इस तरीके से on off होगा यहां पर लिख भी दिया इंडिकेशन के लिए कि on करके यहां को on करते तो यह on हो यहां पर वायरिंग करनी है बाकी तो आपको सब कुस मैंने यहां पर बता ही दिया था वायरिंग का पूरा system जो भी मैंने यहां पर किया हुआ था साथ ही diagram भी मैंने आपको बताया था कि किस तरी cases का diagram हमने बनाना है अब यहां पर हम switch का connection करेंगे यहां पर simply battery यह बैटरी ह है आप ध्यान दीजिएगे बैटरी का जो यहां पर पहले तो मैं बैटरी को अटेच कर लेता हूं यहां पर इस जिगव फिक्स कर लिए मैंने बैटरी अब बैटरी से जो दो वायर निकली है जो negative की है negative को तो हम यहां पर negative में जोड़ लेंगे और positive को positive पे जोल लेंगे औ तार कि switch यहां पर इसको कंट्रोल करें तो यहां पर पहले तो मैं negative की तार जोड़ लेता हूं negative की body पहाँ भी बैटरी की जो पॉइंट थे वहां पर मैं इसको शोल्डिंग कर लेता हूं तो अच्छी तरीकी से शोल्डिंग हो चुका है यहां पर शेघ करूंगा कि कोई औ अब यहां पर बैटरी का जो positive है इसके एक टर्मिनल को मैं यहां पर switch के एक टर्मिनल से यहां पर soldering करूंगा तो इस तरीके से इसको मैंने soldering कर लिया है और यहां पर एक वायर हमने external और लेनी है तो उसको उसकी एक टांग को हम switch के बीच में दे देंगे और एक टांग को हम सीधे इसमें positive में जोड़ेंगे तो यहां पर हमारा काम perfectly हो चुका है बस इतना इसका connection है बाकी देख लीजिए आप अच्छी तरीकी से आपको समझा दिया कोई चीजी समझ में नहीं तो फिर आप पूछ सकते हैं तो यह काम perfect तरीके से हो चुका है अब इ देखेंगे आप हमारे कार्ड भी कार्ड भी on हो चुका है चलिए गिर गया है इसको मैं attach कर लेता हूं फिर से तो attach हो चुका है अब finally इसको मैं pack करूंगा तो पैक करने का तो तरीका रहेगा मिल्कुल वही जैसे आपने निकाला था वैसे पैक कर लेना है यहां पर कुछ व वायर आप देख एक में टेक मिट यो वायर आप देख रहें फाल्तु कि अब यह आपको किलियर में दिखाता हूं यह सब वायर को इधर पर अच्छी तरीके से फसा लीजिए ताकि कोई और जीगा पर touch ना हो कोई और दिक्कत यह ना करें तो यह सब हमारा काम complete हो जुगा है अब यहाँ पर इसको मैं इसमें fix करता हूं अच्छी तरीके से तो यहाँ पर सुर्री है उल्टा हो गया लोज़ा सकर इस तरफ को fix करना हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको इसमां फसावाट लेथा झा तो फैनली यह fix हो चुका है अब यहाँ पर एक मिनिट तो यहाँ पर यह फिक्स हो चुका है लेगिन एक तागा जो फसाना था यह हमने छोड़ दिया इसको यहाँ पर फसा लेंगे एक मिनिट खापी सारे लोग इसको लटका के भी चलते तो चलिए यह भी फस चुगा है अब फाइनल यह मैं करना क्या है आपर जितने भी स्कुरू हमें दिख रहे हैं यह सब यहाँ पर होल्स में लगा लेने हैं और कबर चड़ाना भी आपको बहुता दूँगा दोस्तों फाइनल यह जाली में यहाँ फिट हो जाएगा तो आप देख सकते हैं इसकी जाली भी अच्छी तरीके से फिट हो चुकी है तो चारो तरफ से आप चेक कर लीजिए अब यहाँ पर इसके जो बेस वगरे के परदे आप देख रहे हैं इसको इसके उपर रख लीजिए इस तरीके से बस लग गया है वैसे ही यहां पर इसको इसको पर रख लीजिए और यहां पर दोनों खांच जैसे में एक खांच में पहले पहले पज़ाईए और दूरी खांच में दबा दीजिए फिलकुल यह बनके त्यार हो चुका है बस बटन अन करना आपने उसके बाद यहां पर पाउर को चालू करना है तो यह आउटोमेटिक चालू हो जाएगा तो आप जाएक सकते हैं अन हो चुका है परफेक्ट तरीके से और इसमें से साउंड भी आ रहा है अब यहां पर मोड चेंज करता हूं एफम का मोड लगाता हूं देखिए ऐयो एक्स मोड एफम मोड प्लूट त तो फाइनली यह बनके त्यार हमारा हो चुका है थोड़ा सा वीडियो की क्वालिटी आपको वीक आ रही होगी तो कि यहां पर लाइट चली थी वैसे जो फाइनली मैंने बता था वहां पर बहुत अच्छी तरीके से आपने देखा होगा और समझा होगा अब यहां पर दे चीजे मैं और बहुत सारी जानकारी मैं देता रहूँगा इसी तरह सपोर्ट करें इस वीडियो को लाइक और शेयर जरू करें आज के लिए बस इतना ही फिर मिल तक लिए वीडियो में तब तक लिए जय ही जय बाद